कि अज़िए कि अज़िए नमस्कार आप देख रहे हैं ग्रेटर जम वर्चुल मैं पंकच खजुरिया ग्रेटर जम वर्चुल की तरब से सभी दर्शकों को चेतर नवरात्रे की हारदी शुकामनाएं और जैमातावी इस समय मैं मंद्रियों को शाहर जम्मू में जम्मू के इस्टातरी देवी श्रीमाता बावेवाली जी के दरवार पे हूँ जो भाव फोट के अंदर है और यहां पर आज बक्तों का नवरात्रे के पहले दिन में जो है वो सलाव उम्रा है बक्त जन जो है माता रानी के दर्शन करने आए हैं और आश्रिबाद लेने आए हैं प्रशनलरा रात्रा है गल मता हो आरहे हैं प्रास जो आलोग अपनी मटों कामना लेकर थी जह हां आरहे हैं बहुत तो सब की मटों कामना पूर्ण करती है तो बड़ी अच्छी विवस्ता है कर दिद नाज़ने तो मातन बलाएं तो तो अच्छी दिली तो है कि इतो जोब करदें अच्छा आहो तो जोदो माता पुलांधी आदें आटें जै मताटें बोट बड़ा इसमेंट सारा सब बोद्या जै मताटें मैं बहुत खुश हूँ बहुत परसन हूँ मा कालिका के दर्शन करके बाबे बाली मा के आई पहला नबरातर है शैल पुतरी मा का दिन है हम बड़े ही स्वागे शाली हैं जो मा के दर्शन हुए हमें हम खुश नसीब हैं कि हम जमू में रहते हैं और मा बाबे बाली हमारी रक कुछ भी हो रहा है उसको शान्त करें और हमें इतनी सुक्समरिदी दे कि हम सब के लिए अपने दिल में दिया दर्म दिया बाब का बाब रख सके जैम आता दी मा काली बाबे वाली जी के दरवार में आज जो भक्त जन है उनका आस्ता का सेलाव उम्रा और चैतर नवरातरे के पहले नवरातरे के दिन आज वह हम पर दर्शन करने पहुंचे और मा काली के जो आश्रवाद है वो लेने पहुंचे हमने देखा कि बक्त जन जो है क्रोना काल के दो साल के बाद लगबग जो है इतनी बीड उम्री है चैतर नवरातरों में क्योंकि पिछले दो साल में जो ह है उससे भी मावागवती जो है इससे उनको निजाद दिलवाए इन सारी चीजों के उपर आज पहले दिन सीधी हमने आपको जो दर्शन करवाए वो मा काली बावेवाली जी के दरवार से करवाए बहु फोर्ड में उनका मंदिर स्थित है काफी प्राचीन वह प्राकृतिक मंदिर है और आस्ता का प्रतीक भी है जम्मू के इश्टातरी देवी माने जाते हैं मा काली बावेवाली जी ग्रेट जम बर्चुल के तरव से सभी दर्शकों को एक बार फिर से चेतर नवरातरे की हारदिक शुकामनाए आप जुड़ रहें ग्रेट जम बर्चुल के साथ कैमेन काका के साथ मैं पंकच खजुड़िया जाहिन